हेलो एवरीवन, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं uk के विजिटर वीज़ा के रिलेटेड। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप आने वाले टाइम में uk का विजिटर वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं, इसकी जो एम्बेसी फ़ीस है वो है 115 पाउंड। और उसके एक्स्ट्रा हम बात करने वाले हैं, अगर आप uk का विजिटर वीज़ा अप्लाई करने की सोच रहे हैं तो आपको कौन-कौन से ऐसे वो डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करने चाहिए जिससे कि आने वाले टाइम में जब भी आप uk का विजिटर वीज़ा अप्लाई करें तो आपको मिलने के जो चांसेस है उसे आप बढ़ा सकें। सबसे पहले आपका जो पासपोर्ट है वो 6 मंथ वैलिड होना चाहिए, आपकी डिजिटल फ़ोटो, आपकी ईमेल, फ़ोन नंबर, और आप अगर जॉब कर रहे हैं तो आपके जॉब्स के रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स, जॉब किस की साइट से एनओसी, एक हॉलीडे लेटर, आपकी salary slips, job email, job phone number, job address और जॉब रोल। तो ये चीज़ें आपको जॉब के लिए चाहिए अगर आप जॉब कर रहे हैं। और उसके एक्स्ट्रा आपके जो जॉब के कोई भी प्रूफ हो, अगर आपकी जहाँ पर जॉब कर रहे हैं वहाँ से आपका कॉन्ट्रैक्ट वगैरह हो तो वो भी आप साथ में लगा सकते हैं। आपकी सैलरी बाई चेक आपको पे की जा रही है तो आप बाई चेक आप उसमें शो कर सकते हैं भी हमारी सैलरी जो बाई चेक हमें पे की जा रही है। और आपकी जो सैलरी है मिनिमम फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ मंथली हो लास्ट 1 ईयर से, तो आपकी फ़ाइल काफ़ी अच्छी है uk visa के लिए। अब हम बात करने वाले हैं जो लोग बिजनेस करते हैं उनको एक बिजनेस के related proof, business registration number, business current account और उनकी आईटीआर, तो ये उनको डॉक्यूमेंट साथ में ज़रूर लगाने हैं। बिजनेस के प्रूफ आप साथ में लगाएं जितने भी आपके पास हों। तो अब हम बात करने वाले हैं जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री अच्छी है, जिन्होंने 3 से 4 कंट्रियां ट्रैवल की हुई हैं। तो अगर उन्होंने टाइम टाइम पर 3 से 4 कंट्रियां ट्रैवल की हुई हैं एक साथ नहीं, मान लीजिए आपने एवरी 3 टू 4 या 6 मंथ आप एक कंट्री ट्रैवल कर रहे हैं, आपके इनकम के थोड़े बहुत सोर्सेस हैं, तो फिर आप uk का वीज़ा अप्लाई करते हैं तो आपको मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। तो अब हम बात करने वाले हैं, ये तो डॉक्यूमेंट्स हो गए जो लोग जॉब, बिजनेस और जिनकी जो ट्रैवल हिस्ट्री है तो उनके लिए हमने बात की। अब ऐसे वो कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो आप एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स साथ में लगा सकते हैं। देखिए, सबसे पहले आपके पेरेंट्स के आधार कार्ड, आपकी फैमिली के आधार कार्ड, अगर आपकी फैमिली में ब्रदर सिस्टर आपके पेरेंट्स हैं उनके साथ में आधार कार्ड ज़रूर लगाएं। उसके बाद उनके अगर आईटीआर है तो उनके जो इनकम के सोर्सेस हैं तो वो भी आप साथ में लगा सकते हैं। फैमिली टैक्स आप जितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाएंगे उतना आपके लिए बेटर है। अगर आपके पेरेंट्स के अकाउंट्स में फ़ंड है, एफडी है, या आपके नाम पर कह सकते हैं कोई एफडी है, या फिर या फिर आपके नाम पर लाइफ इंश्योरेंस आपका है, तो कोई भी जो इनकम के सोर्सेस हैं, या फिर आप पे कर रहे हैं कोई भी मेडिकल इंश्योरेंस आप पे कर रहे हैं, तो आप वो भी साथ में ज़रूर अटैच करें। तो आपके पेरेंट्स के अकाउंट्स में अगर फ़ंड अवेलेबल है तो उसके साथ एक एफिडेविट लगाएं जिसमें ये शो करें भी आपके पेरेंट्स आपको सपोर्ट करते हैं, जिससे कि आपका वीज़ा मिलने के चांसेस हैं और भी बढ़ सकते हैं। और काफ़ी लोगों के ये भी मैसेज आते हैं भी फैमिली के जो टैक्स हैं, फैमिली के जो फंड्स हैं पेरेंट्स के अकाउंट में, मदर या फादर के अकाउंट में, तो वो साथ में लगाने ज़रूरी हैं। हाँ जी, बिल्कुल ज़रूरी हैं, क्योंकि अगर आप जितने ज़्यादा फैमिली टैक्स स्ट्रॉन्ग दिखाएंगे तो उतना आपका वीज़ा मिलने के जो चांसेस हैं वो आपके बढ़ जाते हैं।
तो अगर हम बात करने वाले हैं, अगर आप uk का वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं तो काफ़ी केसेस में हमने देखने को मिला है भी जब आपका वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है uk से, एम्बेसी से, तो वो दोबारा कह सकती हैं री अप्लाई नहीं करते। देखिए, अगर आपका जो uk एक ऐसी कंट्री है जब आपको वीज़ा की जो रिफ्यूज़ देता है तो साथ में रीज़न भी बताता है भी हमने आपको ये वीज़ा क्यों रिफ्यूज़ किया। उसके बाद हम बात करने वाले हैं, अगर आपका वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है uk से तो काफ़ी लोग री अप्लाई नहीं करते। उन लोगों के लिए हम कह सकते हैं जिनकी जो रिफ्यूज़ आती है उनके वो डॉक्यूमेंट सही ना हो, तो वो तो एक जेनुअल बात है भी आपके जो डॉक्यूमेंट सही नहीं है उन्होंने रिफ्यूज़ दी, जो रीज़न दी है। काफ़ी केसेस में हमने देखा है भी uk जो रिफ्यूज़ वीज़ा करता है उसका कोई रीज़न नहीं होता, आपके जो डॉक्यूमेंट्स आपने वहाँ पर सबमिट किए होते हैं फिर भी वही रीज़न देकर उसे रिफ्यूज़ करते हैं। तो हमने लास्ट कह सकते हैं टू ईयर्स से तकरीबन काफ़ी केसेस में रीअप्लाई किया था uk एम्बेसी को भी आपने जो रीज़न दिया रिफ्यूज़ का वो बिल्कुल गलत है, हमें वीज़ा मिलना चाहिए। आप यकीन नहीं करेंगे, अगर आप दस फाइलें वहाँ पर हमने रीअप्लाई की हैं तो उसमें से छः से सात वीज़ा दोबारा अप्रूव होकर आए। इसलिए मैं आपको कहता हूँ भी जब भी आप uk एक ऐसी कंट्री है जब आपका वीज़ा रिफ्यूज़ करती है तो विद रीज़न आपको प्रूफ प्रोवाइड करती है। तो इसलिए जब आपको वीज़ा रिफ्यूज़ आता है तो आप उसे अच्छे तरीके से पढ़े, रीड करें। uk एम्बेसी ने आपको क्यों रिफ्यूज़ दिया है, वो सही है या गलत है। अगर आपको गलत लग रहा है तो आप रीअप्लाई ज़रूर करें। रीअप्लाई आने में आपका टू से थ्री मंथ, सिक्स मंथ भी लग सकते हैं, बट ये ऐसा नहीं है भी आपका वीज़ा उसमें नहीं आएगा। हम कह सकते हैं हंड्रेड में से सेवेंटी टू एटी परसेंट चांस रहते हैं जिनकी फ़ाइल अच्छी है रीअप्लाई करने पर वीज़ा आने के। अगर आपको uk visa के रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए हो, आप कैसे वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, तो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप आने वाले टाइम में नेक्स्ट ईयर भी आप वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं तो फिर भी आप हमारी टीम से हमसे ज़रूर कॉन्टैक्ट करें इन्फॉर्मेशन के लिए भी आने वाले टाइम में हमको कौन से ऐसे वो डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करने चाहिए जिससे कि हमारा वीज़ा मिलने के चांसेस हैं उसे आप बढ़ा सकें। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, बाय बाय।